आ सभी भक्त जनों को सब प्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष महर्षि पतंजलि के ग्रंथ योग सूत्र के दूसरे अध्याय के चौबीसवें सूत्र की व्याख्या करने जा रहा हूँ। यह कहता है, तस्य हेतुरअविद्या, अर्थात उसका हेतु अविद्या है। यहाँ पर उसका संबोधन किया गया है पिछले सूत्र को जोड़ते हुए। पिछले सूत्र में संयोग की बात की गई थी कि संयोग होते हैं दृष्टा और दृश्य के जो संयोग हैं उसके विषय में चर्चा हुई थी। अब यहाँ पर कहते हैं कि उसका कारण क्या है उस संयोग का, दृष्टा और दृश्य का संयोग हो जाए उसका कारण क्या है, उसका हेतु क्या है? तो कहते हैं उसका हेतु अविद्या है, अर्थात वह जो अदर्शन है जिसे अविद्या कहा गया है, जिसे मिथ्या ज्ञान भी कहते हैं, विपर्य कहते हैं, तो विपर्य ही वह कारण है जिसके कारण कि यह संयोग होता है। जब व्यक्ति अनित्य तत्व में नित्य का आभास करता है या उसको ऐसा बोध होता है, जब उसे अनात्म तत्व में आत्म तत्व का आभास होता है, अर्थात जब वह अनात्म तत्व को ही आत्म तत्व समझने लगता है, उन दोनों के अंतर को नहीं समझता। हालाँकि उनकी जो एकात्मकता है, यानी अनात्म में जो अनात्म किस तरह से आत्म तत्व है वह एक अलग दृष्टिकोण हो गया, लेकिन अनात्म तत्व को आत्म तत्व से वह जब भिन्न नहीं कर पाता है, समझ नहीं पाता अंतर, उसकी बुद्धि हतप्रभ हो जाती है, भ्रांत हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में ही वह अविद्या के क्षेत्र में प्रवेश कर जाता है।
तब हमारी बुद्धि विवेकपूर्ण नहीं रह जाती है और इसके कारण चित्त में यह आरोपित हो जाता है। तो यह जो जड़ तत्व है, उस जड़ तत्व का चित्त में इस तरह से आरोपण हो जाना, इस तरह से चित्त में उसका समा जाना, शामिल हो जाना कि लगे कि यही आत्म तत्व है, यही करता है। जबकि गीता में भी और अन्य शास्त्रों में भी कहा गया है कि पुरुष जो है वह करता है। और जो भी यहाँ पर होते हैं, जो घटनाएँ होती हैं, जो भी कर्म होते हैं, ये प्रकृति के गुणों के द्वारा किए जाते हैं, सतरज तम के द्वारा किए जाते हैं। तो यह बात तो बताई गई है। अब उससे भिन्न यहाँ पर व्यक्ति सोचने लगता है कि मैं करता हूँ, और यहाँ पर मैं वह चित्त है, वह मन है, वह बुद्धि है। तो ऐसी स्थिति में यह जो कर्मजन्य अहंकार उत्पन्न होता है, यही हमारे दुख का कारण बनता है, अशांति का कारण बनता है, अवसाद का कारण बनता है, तमाम तरह के रोगों का भी कारण बनता है। तो अब यह संयोग करेगा, यानी दृष्टा, यहाँ पर जो चित्त है वह दृष्टा का रोल कर रहा है कि वास्तव में जो दृष्टा होता है वो तो पुरुष होता है, जो चेतन तत्व है, लेकिन यहाँ पर जो चित्त है वह दृष्टा बन जाता है, आरोपित हो जाता है उसमें, और फिर वहीं से रिफ्लेक्ट होकर के ही वह समझने लगता है कि बस इतना ही तक अस्तित्व है और बस ये मैंने करता हूँ, मैं समझता हूँ, मैं देखता हूँ, मैं सुनता हूँ, मैं समझता हूँ, मैं सूंघता हूँ, मैं खाता हूँ, मैं पीता हूँ, इस तरह की बातें वह समझने लगता है। तो अविवेकपूर्ण निर्णय होता है उसका, दृष्टि संकुचित हो जाती है और अहंकार जन्य चित्त हो जाता है। यही जब वह यथार्थ देखने की कोशिश करता है, तब धीरे धीरे वैराग के द्वारा विवेक ख्याति अवस्था उपलब्ध होती है।
तो वो तमाम तरह के क्लेशों से दूर होता है और यहाँ पर क्लेश दग्ध हो जाते हैं, यहाँ अविद्या दग्ध हो जाती है, अविद्या का समापन हो जाता है विवेक ख्याति की स्थिति में। तो यह जो संयोग है दृष्टा दृश्य का, ये भी समाप्त हो जाता है। इसके बाद जो है, यह जो है संप्रज्ञात समाधि कहलाती है। इसके बाद असंप्रज्ञात समाधि की स्थिति आती है, जिसमें कि पर वैराग्य होता है और उससे मोक्ष होता है। पर वैराग्य को ही मोक्ष कहा जाता है। और मोक्ष का मतलब हो गया कि ये जो हमारे पास अशांति आई थी, जो अविद्या थी, जो क्लेश थे, अवसाद थे, कई जन्मों के संस्कार थे, जन्म जन्मांतर के जो बीज थे, जो पुनः हमें जन्मने के लिए, पुनः मरने के लिए विवश करते रहते हैं, इन सबके जो संस्कार और बीज सहित हैं, वे सब दग्ध हो जाते हैं। और तब व्यक्ति शांत हो जाता है, आत्यंतिक दुख निवृत्ति होती है। और सिर्फ़ निवृत्ति नहीं होती है, बल्कि आनंद, परम आनंद वह भोगता है। यह मोक्ष कहलाता है। यदि परम आनंद नहीं भोगेगा तो वह मोक्ष नहीं है, वह मुक्ति तो है। परम शांति नहीं भोगा तो वह मोक्ष नहीं कहलाएगा, मुक्ति हो सकती है। मुक्ति में हमें दुख से निवृत्ति हो जाती है, परंतु परम शांति अवस्था, परम ज्ञान अवस्था, परम आनंद अवस्था की प्राप्ति नहीं होती है। तो ये मुक्ति और मोक्ष में ये अंतर होता है। तो यह जो सूत्र है वह बतला रहा है कि उस संयोग का, दृष्टा दृश्य के संयोग का जो कारण है, जो हेतु है, वह अविद्या है, अज्ञानता है। और उस अज्ञानता को दूर करके हम संयोग को समाप्त कर सकते हैं, संयोग से हम ऊपर उठ सकते हैं। और उसके दूर होने का एकमात्र उपाय है ये है कि हम अपने बुद्धि और विवेक को सही स्थान पर नियोजित करें, हमारे में वैराग्य हो, हम लगातार अभ्यास करें और जो चित्त की जो हमारी वृत्तियां हैं उनका निरोध हो जाए। यही इस सूत्र का मतलब है। ओम।